हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं exercise 80 यानी कि English grammar का, ऑक्सफोर्ड करेंट English grammar का exercise 80। यही किताब है दोस्तों, ऑक्सफोर्ड करेंट English grammar, और इसी किताब का मैं आप लोगों को exercise 80 आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। बट उससे पहले यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूले। तो चलिए शुरुआत करते हैं। एक और बात दोस्तों, मैं आप लोगों को पीडीएफ के बारे में लास्ट में बताऊंगा। जो स्टूडेंट 10th के स्टूडेंट है उसके लिए मैं एक पीडीएफ के बारे में जानकारी देने वाला हूं और वो जानकारी मैं आप लोगों को लास्ट में बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि exercise 80 में टोटल 41 यानी कि 41 question है और इस 41 question में आज मैं आप लोगों को 1 से लेकर के 20 तक बताने वाला हूं। इसे आप लोग पार्ट 1 मान सकते हैं क्योंकि पार्ट 1 में इस पार्ट में मैं आप लोगों को 1 से लेकर के 20 तक बताऊंगा। यदि ये 20 तक ये वीडियो को आप देख लेते हैं तो दोस्तों यकीन मानिए कि 21 के बाद 41 तक आप लोग खुद से भी बना सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं पार्ट नंबर 2 में दोस्तों आप लोगों को 21 से question 41 तक पूरा ख़त्म कर दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। दोस्तों पहला question हमारे पास है, he said to me comma why do you vex me, ठीक है। तो सिंपली जिस तरह से हम लोग बता बनाते आ रहे हैं, जैसे 79 बनाए थे उसी प्रकार से he said to के बदला में यहाँ पे हम लोगों को आस्क्ड रखना पड़ेगा। वो क्यों रखना पड़ेगा समझिए, क्योंकि लास्ट में जब भी आपको question मार्क दिखे तो हमेशा आपको आस्क्ड लगाना है विदाउट एनी परमिशन, ठीक है दोस्तों। उसके बाद मी है तो मी इस आस्क्ड के बदले में आप टोल्ड भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इस कॉमा के बदले हम लोग दैट रखते थे, लेकिन इस बार हमें दैट नहीं रखना है। क्यों नहीं रखना है? क्योंकि लास्ट में question मार्क है और डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू है सेंटेंस। अगर डब्ल्यू एच वर्ड से सेंटेंस शुरू होता है तो वैसे स्थिति में हम कॉमा नहीं लगाते हैं, डायरेक्ट वाई को रख देते हैं, ठीक है। उसके बाद वाई को भूल जाइए तो आपके पास do you vex मी है दोस्तों, do you vex मी, जो कि एक इंट्रोगेटिव की तरह ये डू काम कर रहा है। तो इस डू को भूल जाइए और you second person object के अनुसार होता है यहाँ पे, तो यहाँ पे यू है शुरू वाला, तो मी का शुरू वाला हो जाएगा आई, और भेक्स का पहला रूप है, यहाँ पे आप लगा दीजिए भेक्स्ड, ठीक है। और यहाँ पे है दोस्तों मी, यानी कि मी फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, और सब्जेक्ट में ही है तो ही का लास्ट वाला हिम होता है, ऐसा मैंने बहुत बार बता रखा है, इसलिए मैं यहाँ पे डायरेक्ट ले चलता हूँ, ही का लास्ट वाला हिम, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ question नंबर 1 आपको समझ में आ गया होगा। सेकंड नंबर question की ओर बढ़ते हैं।
सेकंड question है he said to me, तो यहाँ लिखेंगे ही आस्क्ड मी, कॉमा के बदले आपको वाई रखना है, क्यों रखना है आपको पता है। डोंट है, यहाँ पे डोंट दोस्तों इंट्रोगेटिव की तरह काम कर रहा है, तो इसको हम मन में सोचेंगे you don't do, ठीक है। तो you second person object के अनुसार आई, और डोंट है तो दोस्तों यहाँ पे डिडंट लगा देना है, क्योंकि डोंट है तो डिडंट आपको यूज़ करना पड़ेगा। उसके बाद ये वाला do verb की तरह काम कर रहा है तो डू, अगर डू से पहले कुछ नहीं रहता, अगर डू से पहले यानी कि वर्ब से पहले अगर सब्जेक्ट होता है तो वर्ब के पहले रूप को वर्ब के दूसरे रूप में बदल देते हैं, मैंने पहले बता रखा है। जैसे यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ इससे वर्ब से पहले सब्जेक्ट है तो मैंने वर्ब को दूसरा रूप दे दिया। यहाँ दोस्तों यहाँ भी वर्ब तो है लेकिन इससे पहले सब्जेक्ट नहीं है, इसलिए मैंने इसको डिडंट करके इसको वर्ब का पहला ही रूप रहने दिया। एज है तो एज, आई होता है फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सब्जेक्ट में आपका ही है तो यहाँ पे ही रखेंगे क्योंकि आई शुरू वाला है। कमांड है आपका पहला रूप, तो दोस्तों कमांड एक वर्ब है और उससे पहले आपका सब्जेक्ट है, तो यहाँ पे मैं कमांड का दूसरा रूप बना देता हूँ कमांडेड। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सेकंड नंबर question भी समझ में आ गया होगा। थर्ड नंबर question की ओर बढ़ते हैं। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। किसी भी तरह का कोई दिक्कत या कन्फ्यूजन होता है तो कमेंट करके आप हमें ज़रूर बता सकते हैं। सी सेड के बदले सेड रहने दीजिए या फिर कॉमा के बदले देख करके आप आस्क्ड में बदल सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट मुझे कमेंट कर रहे थे, सर यहाँ पे आपने गलती कर दिया, यहाँ सेड ही होगा। लेकिन मैं आपको बता दूँ सेड के बदले सेड भी रह सकता है, यहाँ टोल्ड भी दे सकते हैं, आस्क्ड भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कॉमा के बदले डब्ल्यू एच वर्ड शुरू है तो डब्ल्यू एच वर्ड शुरू। उसके बाद डज जो है इंट्रोगेटिव के लिए है तो इसका यूज नहीं भी कर सकते। राम डू है तो राम का राम हो जाएगा क्योंकि Ram third person, no change. और डू, यहाँ पे डू देखिए, डू से पहले यानी कि ये वर्ब है करना और इससे पहले सब्जेक्ट है तो डू का दूसरा रूप हो जाएगा did, do का दूसरा रूप, दूसरा रूप हो जाएगा डिड. ठीक है दोस्तों, चलिए question नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। question नंबर फोर ही, उसके बाद सेड के बदले आस्क्ड, कॉमा के बदले वाई, डज है जो इंट्रोगेटिव के लिए है तो ही और नॉट अगर लगा है तो ही के साथ डज लगाएंगे, लेकिन डज का हो जाएगा दूसरा रूप did not. ठीक है, रेस्पेक्ट है दोस्तों तो यहाँ रेस्पेक्ट ही होगा, आप ये नहीं कहिएगा कि वर्ब का दूसरा रूप क्यों नहीं होगा, आप लोग कमेंट करके हमें बताइएगा, मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पे you second person object के अनुसार ऑब्जेक्ट है ही नहीं, यहाँ यू का यू रख दीजिए लास्ट वाला। जब ऐसी स्थिति में ऑब्जेक्ट का काम पड़े तो आस्क्ड के बाद तुरंत आपको ऑब्जेक्ट रखना है, वो ऑब्जेक्ट you रखना है। ठीक है, ऐसा भी मैंने बता रखा है पहले, लेकिन यहाँ मैंने छोटा सा कन्फ्यूजन कर दिया, आप आस्क के बाद ऑब्जेक्ट रख लेंगे। ऐसा ज़रूरत कब पड़ेगा, जब आपका ऑब्जेक्ट वाला फॉर्म आएगा तब। नेक्स्ट नंबर question है, जैसे ही सेट टू के बदला में हो जाएगा दोस्तों आस्क्ड, उसके बाद his brothers तो his brothers, comma के बदले आपको वाई, did you go को मन में सोचना है you went, तो you second person object के अनुसार his brothers बहुत ज़्यादा भाई है तो यहाँ पे हो जाएगा दे, और वेंट का वेंट हो गया वर्ब का दूसरा रूप, तो वर्ब का तीसरा रूप बनाना है हैड गॉन, क्या बनाना है हैड गॉन, और देयर है तो देयर, अगर हेयर रहता तो हेयर का देयर बना देते, लेकिन देयर का हेयर वापस से नहीं बनेगा। उम्मीद करता हूँ कि question नंबर फाइव भी आपको समझ में आया होगा। चलिए question नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं। सिक्स नंबर question है दोस्तों, गौर से देखिएगा। He said to my friends, I sorry दोस्तों आई है तो लिखेंगे I asked my friends, comma के बदले वाई, उसके बाद डिडंट you है तो you second person object के अनुसार, ऑब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा फ्रेंड है इसलिए दे, और डिडंट है तो हैडंट बना देना है, ठीक है। उसके बाद अपियर एट the examination है तो यहाँ लिखेंगे appear at the examination, no change, यहाँ पे अपियर एट the examination ज्यों का त्यों उतर जाएगा। question नंबर सेवन है कुछ इस प्रकार से दोस्तों, the boys said to the old woman, यानी बूढ़ी औरत, तो यहाँ लिखेंगे the boys said to को आस्क्ड में बदलना है, the old woman, woman और कॉमा के बदले why, are you को सोचना है you are, you second person object के अनुसार ऑब्जेक्ट में एक बूढ़ी औरत है उसके लिए आप सी ले सकते हैं, और वेयर है आर है तो दोस्तों are you था इसलिए आर लगा, यहाँ पे सी है तो are is R M का वाज वेयर में बदल जाता है, आपको पता है। उसके बाद सैड है तो दोस्तों सैड का सैड ही रह जाएगा, ठीक है। इस तरह से question नंबर सेवन का आंसर हो गया। question नंबर एट की ओर बढ़ते हैं और कुछ इस प्रकार से देखते हैं। question नंबर एट है दोस्तों, the teacher, the teacher asked us है यहाँ पे U S us, us comma के बदले वाई, वेयर you को सोचना है you were, you second person object के अनुसार ऑब्जेक्ट में अस है तो वी हो जाएगा, और जब वाज वेयर मिलता है तो आपको हैड बीन बना देना है अपने मन से। अबसेंट है लास्ट में तो अबसेंट हो जाएगा, ठीक है। चलिए question नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों मैं फटाफट इसलिए बता रहा हूँ, थोड़ा सा हड़बड़ी आपको लग सकता है, देखने को मिल सकता है, लेकिन मैं आपको पूरे ही आराम से बताता हूँ और यदि आप समझ रहे हैं तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा ऐसे बनाने में। और कॉमा के बदले डब्ल्यू एच वर्ड ही रखना है, you are, are you को you are समझना है तो you are, you second person object के अनुसार तो यहाँ पे ही हो जाएगा और आर की जगह पे आ जाएगा वाज। इंटरेस्टेड है तो इंटरेस्टेड, इन, और ये आपका आंसर हो जाएगा। question नंबर 10 है, कुछ इस प्रकार से है दोस्तों। सी सेड के बदला में सेड रह रह सकते हैं, कॉमा है, लास्ट में question मार्क है, इसलिए आस्क्ड या टोल्ड भी दे सकते हैं, ठीक है। और कॉमा के बदले तो आपको पता है, और योर यहाँ पे you second person object के अनुसार यहाँ पे यू रख लीजिए। अब यू है, योर है, your mother, तो यहाँ लिखेंगे your mother is का आपको वाज वेयर में बदल देना है, और कमिंग है तो यहाँ पे कमिंग लगा देना है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में सब कुछ आ रहा होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। question नंबर 11 है दोस्तों, कुछ इस टाइप से बहुत आसान है। जैसे अली सेड है, देखिए बनाना कितना आसान है। सेड टू को बदल दिए आस्क्ड में, मी कॉमा के बदले आपको डब्ल्यू एच वर्ड रखना है, वेयर you को you where समझना है, you second person object के अनुसार आई, और वाज वेयर रहता है तो narration में हैड बीन बनता है। उसके बाद प्रीपेयरिंग है तो प्रीपेयरिंग और फॉर the examination, है ना, बहुत आसान दोस्तों। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा होगा, ठीक है। कहीं कोई डॉट कंफ्यूजन रहता है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब यहाँ देखिए सी सेड टू है तो आस्क्ड में तो बदलना है क्योंकि लास्ट में question मार्क है। उसके बाद मी और कॉमा के बदले आपको पता है क्या करना है, तो why you have को मन में सोचना है, have you को सोचना है you have, तो यहाँ पे you second person object के अनुसार आई, अगर हैव रहता है तो हैड बनाते हैं, और नो टाइम तो लिखेंगे no time for me, me first person subject के अनुसार यानी कि लास्ट वाला यहाँ पे हर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। question नंबर 13 है, सी सेड टू के बदला में आस्क्ड मी और कॉमा के बदले आपको वाई हैव you को समझना है, you have, you second person object के अनुसार हैव के बदले हैड हो जाएगा। उसके बाद वांटेड है तो वांटेड टू मीट, इससे पहले सब्जेक्ट नहीं है इसलिए मीट my father, तो my first person subject के अनुसार तो क्या हो जाएगा हर फादर, और ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं फटाफट, मैं देरी नहीं करता हूँ। सी सेट टू के बदला में आस्क लगा देना है, हर है तो हर, कॉमा के बदले W H word when, he had सोचना है, ही थर्ड पर्सन होता है, नो चेंज, हैड ही को he had सोचना है, उसके बाद डन the job, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट question नंबर 15 है, ही सेड टू को बना देना है आपको आस्क्ड, हर है तो हर, कॉमा के बदले वैन। अब कहेंगे आप पूरा डिटेल्स में यहाँ क्यों स्पीड में बना रहे हैं, क्योंकि इससे पहले मैंने बहुत सारी चीज़ें बता रखी है और question नंबर वन में भी मैंने बता रखा है कि आपको क्या करना है। Will you को you will समझना है, यानी कि you second person object के अनुसार, ऑब्जेक्ट यहाँ पे हर है, हर का शुरू वाला सी होता है और विल है तो वुड बना देना है, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा वुड। गिव है तो गिव का गिव, गिवेन नहीं कर देना है। मी फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सब्जेक्ट में ही है, ही का लास्ट वाला हिम, क्योंकि मी भी लास्ट वाला है। उसके बाद you second person object के अनुसार, तो ऑब्जेक्ट में है हर, हर हो जाएगा। उसके बाद नोटबुक है तो नोटबुक का नोटबुक हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये question भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। question नंबर 16 की ओर बढ़ते हैं। question नंबर 16 कुछ इस प्रकार से है, देखिएगा, जैसे ही सेड टू को बदले में दे देना है आस्क्ड। उसके बाद है दोस्तों the travellers travels, तो यहाँ देंगे द ट्रेवल्स ट्रेवलर्स, कॉमा के बदले आपका चेंज हो जाएगा, जैसे what can I को सोचना है I can, I first person subject के अनुसार ही, और कैन का हो जाएगा could. Do है तो डू का डू रहेगा, क्योंकि do verb तो है लेकिन इससे पहले सब्जेक्ट नहीं है, इसलिए डू का डू ही रहेगा, ठीक है। For you second person object के अनुसार, ऑब्जेक्ट में the travellers यानी कि बहुत ज़्यादा आदमी था, उसके लिए सोचेंगे दे, और दे का लास्ट वाला होता है देम, क्योंकि यू भी यहाँ पे लास्ट वाला है। नेक्स्ट question की ओर बढ़ते हैं। question नंबर 17 है ही आस्क्ड है तो आस्क्ड, कॉमा के बदले वाई, शुड आई को सोचना है I should. और दोस्तों इससे पहले आपको ऑब्जेक्ट अगर नहीं है तो सवाल में देख लेना है कि ऑब्जेक्ट वाला ऐसा कोई है, हाँ है, क्योंकि you object के अनुसार होता है, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट में आपको हमेशा यू रखना है, वैसे कुछ भी रख सकते हैं, ठीक है। तो आई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सब्जेक्ट में ही है और आई के साथ शुड लगा है तो ही के साथ वुड लगेगा, और हेल्प है तो यहाँ पे help, you second person object के अनुसार, ऑब्जेक्ट में भी तो यू ही है, इसलिए यहाँ पे यू। अगर ऑब्जेक्ट में यहाँ पे हम मी रखते तो यहाँ मी होता, अगर सी रखते तो यहाँ हर होता, अगर यहाँ हिम रखते तो यहाँ भी हिम होता। question नंबर 18 की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। question नंबर 18 कुछ इस प्रकार से है, जैसे ही सेड टू को बदल देना है आस्क्ड, क्योंकि लास्ट में question मार्क है। उसके बाद मी, कॉमा के बदले डैट न लगा करके W H word, is your father's name को सोचेंगे, your father's name is, you second person object के अनुसार तो हो जाएगा माई, क्योंकि यू का बीच वाला योर होता है तो मी का बीच वाला माई होता है। उसके बाद फादर्स है तो यहाँ पे फादर्स, और नेम है तो नेम, इसका लगा देना है लास्ट में वॉच, ठीक है। नेक्स्ट question है दोस्तों मेरा, जैसे सी आस्क्ड का आस्क्ड, कॉमा के लिए आपको W H word, is your mother को समझना है, your mother is, you second person, यहाँ पे देखिए ऑब्जेक्ट मैंने भूल गया तो you they देते हैं, कुछ भी दे सकते हैं आप यहाँ पे। तो यहाँ your mother है तो your mother और लास्ट में इज है होगा तो इज का बदल जाएगा वाज में, ठीक है। नेक्स्ट question और लास्ट question है, तो इसको ध्यान से समझिएगा। इससे पहले मैं आपको पीडीएफ के बारे में बता दूं, जैसे जो स्टूडेंट क्लास 10th के स्टूडेंट है, यदि वो पीडीएफ लेना चाहते हैं तो दोस्तों हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर, मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि मैं आपको इसमें मैथ, साइंस और सोशल साइंस का जो है आपको subjective question plus objective question देने वाला हूं। और इसका कुछ मैंने प्राइस रखा है और वो प्राइस मैं आप लोगों को वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप हमें बता सकते हैं, ठीक है, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, उस व्हाट्सएप नंबर पर आप हमें मैसेज करते हैं। यदि आप क्लास 10th के स्टूडेंट हैं और ये पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप हमें अपना एड्रेस, अपना नाम दे सकते हैं, किस क्लास के स्टूडेंट हैं वो बता करके आप लोग इस पीडीएफ को प्रोवाइड कर सकते हैं, ले सकते हैं, ठीक है। उसका कुछ प्राइस लगेगा, इसका प्राइस के बारे में मैं आपको व्हाट्सएप पर ही बताऊँगा। चलिए आज के लास्ट question की ओर बढ़ते हैं। जैसे दे आस्क्ड है तो दे आस्क्ड मी, कॉमा, अगर आस्क्ड रहे तो यहाँ पे ओनली आस्क्ड देना पड़ेगा। अगर सेड टू रहता है, लास्ट में question मार्क रहता है तो आस्क्ड टोल्ड हम दे सकते हैं, ठीक है। और कॉमा के बदले तो आपको पता है हूँ रखना है, आर यू को सोचना है यू आर, ठीक है, क्या सोचना है यू आर। तो यू सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार आई और इज आर एम रहता है तो वाज वेयर में बदल देता है। उसके बाद एंड का एंड, वाट है तो यहाँ पे वाट हो जाएगा। डू यू वांट, यानी मन में सोचना है दोस्तों डू यू वांट, ये जो डू है यहाँ पे, ये डू आपका इंट्रोगेटिव की तरह काम कर रहा है, इसलिए इस डू का कोई मतलब नहीं। You want, you second person object के अनुसार आई। अब वांट है लास्ट में तो वांट है वर्ब का पहला रूप और वांट से पहले सब्जेक्ट है, इसलिए यहाँ पे वर्ब के पहले रूप को हम वर्ब के दूसरे रूप में बदल देंगे वांटेड में, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, यानी कि पार्ट नंबर 2 में। यहाँ मैं आप लोगों को 21 नंबर से लेकर के 41 तक question कराने वाला हूँ। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।